हलो देश्टों वेल्कम बेक्टों में डिक्राइब आपको फॉन मिल जाएगा और इसमें आपको बड़ी बड़े फिचर्स पी मिल जाएगा तो गाइस वीडियो इस्टाट करते है और वान पे जो फॉन आता है वह आता है फिपो की X90 स्रीज इसमें आपको टीन दिफरेंट स्ब्सक्राइब मिल जाएगा इनवेसे एक्स नाेटी प्रोप भैज एक्स नाेटइय की जो सीरीज है उसमें आपको camera special phone मिल जाएगा और इसमें आपको पांचार में इसके बैटरी मिल जाएगा उसके साथ साथ आपको बड़ी बड़ी प्रोसेसर मिल जाएगा और इसको camera phone भी बोला जाता है अगर आपको एक gaming phone चाहिए तो आप इस phone लेख सकते हो इस phone का नाम में Asus Rock phone 7 इसमें आपको Snapdragon 8GN 2 processor मिल जाएगा और इसमें आपको 165Hz की display मिल जाएगा उसका साथ साथ आपको इस phone में 6000ms की बैटरी मिल जाएगा और इसमें आपको 33W की fast charger भी मिल जाएगा आपको अंदर मिलने वाली iPhone जबर दस रहेगा इसलिए मैं iPhone को recommend करूँगा और नमबर 3 पर जो phone आता है होँआता है Realme के तरफ से इस phone का नाम में Realme GT3 इसमें आपको Snapdragon 7 Plus Gen 2 processor मिल जाएगा और इसमें आपको 5RMH की बैटरी मिल जाएगा उसका साथ साथ आपको इसमें 120Hz की refresh rate मिल जाएगा और इस phone बहुत ही बड़िया रहेगा उसके प्रैस के बारे मटके तो आपको इस phone 40R के अंदर मिल जाएगा और इस phone आपको एप्रिल में वेल जाएगा और जो phone आता है उस phone का नाम है Nothing phone 2 इसमें आपको Snapdragon 8 Gen 2 processor मिल जाएगा और इस प्रैस के बारे मिल जाएगा इसके जो safe है वो Nothing phone 2 के जैसे रहेगा और इसमें RPG लाट भी ओसे रहेगा इस प्रैस में आपको Nothing phone 1 से बहतर केमरा मिल जाएगा और इस phone आपको एप्रिल में एवेल बेल मिल जाएगा नमबर थाइप पेज जो phone आता है और इस phone का नम है वीवो V27E 6.62 इंच का एमलोड डिस्पल मिल जाएगा उसका सासाथ आपको 120 आज की रिप्रेसिट मिल जाएगा इसमें आपको पांचेर में एक के बैटरी मिल जाएगा जिसको चार्च का निक के लिए आपको 33 वोट की पांचेर मिल जाएगा बात कर इसकी प्रोसेसिट के बारे में तो आपको इसमें Meditec Helio G95 पांचेर मिल जाएगा और इसके इस फून की प्राइस के बारे मातके तो आपको यह फोन 30 हर के अंदर मिल जाएगा और यह फोन आपको एप्रिल पे भेले भेल भी मिल जाएगा तो लाइक और सब्सक्राइब जारू करना मिलते हैं अगले वीडियो में किसे नाइट आपको के साथ तब तक के लिए इंतजार करना